Wreckage का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Wreckage का अर्थ होता है नाश, ध्वंसावशेष। ध्वंसावशेष का मतलब होता है किसी चीज़ का ध्वंस हो जाने के बाद जो अवशेष बचते हैं, यानी कि जो मलबा बचता है, उसको हम ध्वंसावशेष कहते हैं। इसके अलावा इसका अर्थ होता है भग्नावशेष, मलबा या नाव आदि का टूटना या टूटा हुआ जो भाग होता है या हिस्सा होता है या जो मलबा होता है उसे Wreckage कहा जाता है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि मलबा धीरे धीरे हट गया तो आप कहेंगे the wreckage slowly drifted away, the wreckage slowly drifted away. या अगर आप ये कहना चाहें कि मलबे में दो बच्चे दब गए तो आप कहेंगे two children were trapped in the wreckage, two children were trapped in the wreckage. या अगर आप ये कहना चाहें कि मलबा काफ़ी दूर तक फैला हुआ था तो आप कहेंगे wreckage was strewn over a wide area, wreckage was strewn over a wide area.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।